Hello everyone, this is Nitasha Chaturvedi and welcome to all on our YouTube channel that is Easy Learning 247। और जैसा कि आपको पता है, मैं कंप्यूटर अवेयरनेस के एट प्रेजेंट क्लास ले रही हूँ जो कि आपके बैंक के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यहाँ पर memory based question, previous year paper, साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ये सीरीज़ है। तो वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखिए और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। प्रीवियस क्वेश्चंस जो 100 क्वेश्चंस तक हम लोगों ने कर लिए थे वो आप Playlist में जाके एक बार चेक कर लीजिए। 101 क्वेश्चन नंबर से स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। Let's have a look. पहला क्वेश्चन है 101, what database key uniquely identify a record within a table. तो यूनिक एक डेटाबेस के अंदर जब हम लोग डेटाबेस एसक्यूएल पढ़ते हैं तो वहाँ पर जो यूनिक की होती है उसको हम प्राइमरी की कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम इन शॉर्ट ये समझना चाहें कि जैसे कि आपकी क्लास है, उस क्लास के अंदर ये रोल नंबर है किसी स्टूडेंट का, ये नेम है, ये क्लास है, ये मोबाइल नंबर है सपोज। तो किसी भी बच्चे का नाम सेम हो सकता है, क्लास सेम हो सकती है, मोबाइल नंबर सेम हो सकता है, क्या बट रोल नंबर सेम हो सकता है? नहीं हो सकता। तो यहाँ पर अगर इस टेबल की बात की जाए तो इस टेबल में जो रोल नंबर हो गया बच्चे का वो क्या हो गई, प्राइमरी की। सेम अगर मैं बोलूँ कि किसी आप बैंक में जाते हैं तो बैंक में आपका नेम है तो नेम सेम हो सकता है, बैंक में आपका एड्रेस सेम हो सकता है, आपकी स्टेटमेंट सेम हो सकता है, बैंक स्टेटमेंट। बट अगर बैंक का अकाउंट नंबर की बात की जाए तो बैंक का क्या अकाउंट नंबर सेम होगा? नहीं हो सकता। सबके बैंक के अकाउंट अलग-अलग होते हैं, अकाउंट नंबर सबका डिफरेंट होता है। तो यहाँ पर अगर बैंक की डिटेल्स की बात की जाए तो अकाउंट नंबर क्या हो गया हमारा, प्राइमरी की। तो प्राइमरी की से आप क्या समझे, प्राइमरी की किसी भी डेटाबेस के अंदर, किसी भी टेबल के अंदर वो जो यूनिक की होती है, यूनिक आइडेंटिफाई जो होते हैं जिससे हम यूनिक आइडेंटिफाई कर सकें। जैसे कि अगर एक क्लास में रिकॉर्ड की बात की जाए तो बच्चे का रोल नंबर, या फिर बैंक की बात की जाए तो बैंक में अकाउंट नंबर, या इस तरीके के जो serial number, roll number, account number, यानी वो यूनिक आइडेंटिफाइड वाली जो की होती है, यूनिक आइडेंटिटी वाली जो एंटिटीज होती हैं उसको हम प्राइमरी की कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सी वजह से यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 102 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 102 क्या बोल रहा है, a blank is a built in a mathematical formula included in a Excel. जो मैथमेटिकल फॉर्मूला होता है एक्सेल के अंदर उसमें क्या इंक्लूड होता है, क्या बिल्ड होता है, मतलब मैथमेटिकल फॉर्मूला जो होता है उसमें क्या बिल्ड होता है। फंक्शन बिल्ड होता है, सही बात है। सेल फॉर्मूला, फॉर्मूला ही तो बिल्ड करना है ना, रेंज। तो यहाँ पे जो फंक्शन होता है किसी भी मैथमेटिकल फॉर्मूले को बिल्ड करने के लिए एक्सेल के अंदर क्या जरूरत होती है, फंक्शन की। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 103 क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 103 बोल रहा है which of the following Excel features allow you to select highlight all cell that are formula. मतलब हम एक्सेल के अंदर, एक्सेल के अंदर जो किसी भी सेल को, किसी भी पर्टिकुलर, सपोज ये सारे क्या होते हैं, सेल्स होते हैं, किसी भी पर्टिकुलर सेल्स को हमें क्या करना है, सेलेक्ट करना या हाईलाइट करने के लिए हमें क्या, कहाँ पे जाना पड़ेगा, फाइंड पर, रिप्लेस पर, गो टू पे, गो टू स्पेशल पर जाना पड़ेगा। तो हमें कहाँ जाना पड़ेगा, गो टू स्पेशल पे, किसी भी सेल को हाईलाइट करने के लिए, सेलेक्ट करने के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 104 की तरफ चलते हैं। वन जीरो, 104 क्या बोल रहा है, what are, what is the maximum zoom percentage allowed in Microsoft PowerPoint 2007। यानी माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2007 के अंदर जो एम एस पावर पॉइंट होता है, M S power point, M S power point की जो मैक्सिमम परसेंटेज होती है, जूम परसेंटेज, वो कितनी हो सकती है, यानी हमारी जो स्लाइड की जो परसेंटेज होती है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के अंदर वो कितनी हो सकती है, तो वो मैक्सिमम हो सकती है 400%। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 105 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 105 क्या बोल रहा है, in M S Word 2010 the feature of word count is available in proofing under which of the following tab. यानी 2010 माइक्रोसॉफ्ट की, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में है जो फीचर होता है वर्ड काउंट का, वो कहाँ अवेलेबल होता है, किस टैब में, होम में होता है, रिव्यू में होता है, इंसर्ट में होता है, व्यू में होता है, या फिर हम कह सकते हैं रेफरेंसेस में हो सक होता है। तो यहाँ पर जो वर्ड काउंट का ऑप्शन होता है वो हमारा वो होता है रिव्यू के अंदर। कहाँ होता है, रिव्यू के अंदर। एम एस वर्ड 2010 की जगह अगर आपसे 2013 2016 भी पूछा जाए तो आप कहाँ क्या टिक करेंगे, रिव्यू। तो जो वर्ड काउंट का जो हमारा ऑप्शन होता है वो कहाँ होता है, रिव्यू टैब के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर 106 की तरफ चलते हैं। A computer can not boot if it does not have. कोई भी कंप्यूटर हमारा बूट नहीं हो सकता अगर उसके अंदर क्या नहीं है, कंपाइलर नहीं है, लोडर नहीं है, ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, असेंबलर नहीं है, नन ऑफ दियर। तो भाई ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई भी हमारा कंप्यूटर है, कंप्यूटर के अंदर अगर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, जैसे कि अगर आपके मोबाइल के अंदर एंड्रॉयड नहीं है, या फिर हम कंप्यूटर के अंदर विंडोज़ नहीं है, विंडोज़ 7 या विंडो 11, जो भी विंडो आपके में ऑपरेटिंग सिस्टम अवेलेबल है, या फिर अगर बोला जाए तो अगर आपके पास आईफोन है तो आपके पास मैक ओएस ही नहीं है, तो आपके सिस्टम में जब मैक ओएस या एंड्रॉयड बोला जाए या विंडोज़ बोला जाए, किसी भी तरीके का अगर ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं है तो आप अपने सिस्टम को बूट ही नहीं कर सकते, यानी ऑन और ऑफ ही नहीं कर सकते। तो यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम के बिना ये काम पॉसिबल ही नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 107 की तरफ चलते हैं। 107 क्या बोल रहा है, I S D N stand for. जो I S D N होता है तो I S D N की यहाँ पर हमसे क्या पूछा जा रहा है, फुल फॉर्म। तो I S D N की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है integrated service digital network, option number A, integrated service digital network. Question number 108 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 108 बोल रहा है what type of resources is most likely to be a shared common resources in a computer network. एक कंप्यूटर नेटवर्क के अंदर जो शेयर्ड common resources, यानी एक कंप्यूटर नेटवर्क के अंदर, हमारे कंप्यूटर के अंदर हम अपने रिसोर्सेज को शेयर कर सकते हैं किसके द्वारा, कीबोर्ड के द्वारा, स्पीकर के द्वारा, फ्लॉपी डिस्क ड्राइव या प्रिंटर। तो आप खुद सोचिए कि हम अपने रिसोर्सेज यानी हमारी जो भी फाइल है या जो भी डॉक्यूमेंट है उसको शेयर कर सकते हैं, उसको शेयर किसके द्वारा कर सकते हैं, इनमें से प्रिंटर के द्वारा। प्रिंटर के द्वारा हमारी फाइल कोई भी शेयर हो सकती है ना, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 109 की तरफ चलते हैं। The most widely use type of database management system is, इसमें से सबसे ज़्यादा यूज होने वाला डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कौन सा होता है? तो आप याद रखना option number C relational database management system या फिर आरडीबीएमएस, ठीक है, RDBMS relational database management system या रिलेशनल डेटाबेस, ये सबसे ज़्यादा यूज होने वाले डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा डेटा होता है वो किसकी फॉर्म में होता है, टेबल की फॉर्म में। और इसको रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो टेबल होती है, टेबल को हम क्या बोलते हैं, रिलेशन, ठीक है, टेबल को हम क्या बोलते हैं, रिलेशन, इसी वजह से इसका नाम रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम बना। यहाँ पर हम जितना भी रिकॉर्ड, जितनी भी एंटिटीज को सेव करते हैं वो in the form of table करते हैं। तो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला डेटाबेस कौन सा है, रिलेशन, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Managers are use sophisticated tool to combat cyber slacking, specially involving the internet. Such tools include. तो जो मतलब मैनेजर्स यूज, जो कोई भी मैनेजर की बात मतलब कोई भी यूज कर रहा है sophisticated tool cyber slacking. Sophisticated tool का मतलब होता है साइबर स्लेकिंग मतलब जिसके जरिए इंटरनेट के माध्यम से हमारे कंप्यूटर में अटैक आते हैं। साइबर स्लेकिंग का मतलब साइबर क्राइम से रिलेटेड हम समझ सकते हैं, साइबर अटैक से रिलेटेड समझ सकते हैं। तो जिसके इंटरनेट की स्पेशली जब हम इंटरनेट में इन्वॉल्व होते हैं तो हमारे पास हमारे कंप्यूटर में, हमारे सिस्टम में साइबर अटैक वगैरह आ जाते हैं, साइबर क्राइम्स हो जाते हैं। तो उससे बचने के लिए जो टूल्स हम यूज़ करते हैं, सोफिस्टिकेटेड का मतलब उससे निदान के लिए जो हम टूल यूज़ करते हैं वो कौन से होते हैं, वेब फिल्टर्स यूज़ कर सकते हैं। अगर हम अपने वेब फिल्टर्स यूज़ कर लें तो हमारे पास वायरस इंटरनेट के माध्यम से नहीं आएगा। सर्वलाइन सॉफ्टवेयर, सर्वलाइन से मतलब हम सब इस तरीके के सॉफ्टवेयर यूज़ कर लें, जैसे कि हम एंटीवायरस टाइप के सॉफ्टवेयर बोल सकते हैं। प्रॉक्सी सर्वर और पैकेट स्निफर यूज़ कर लें तो ये हमारे इंटरनेट में जो साइबर स्लीकिंग होती है, साइबर क्राइम्स वगैरह होते हैं, उससे रोकने में कहीं ना कहीं मदद करते हैं। तो ये सारे सोफिस्टिकेटेड टूल्स होते हैं। तो यहाँ पे ये सारे ही हैं, इसी वजह से ऑप्शन नंबर ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट चलते हैं the altering of data so that it can, it is not usable unless the changes are undone is. तो उसको हम ऐसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, बायोमेट्रिक, कंप्रेशन, इंक्रिप्शन या एर्गोनॉमिक्स और स्पैमिंग।
कहने का मतलब है कि जो हमारा डेटा होता है वो एल्टर हो, एल्टर मतलब उसमें कुछ चेंजेस होना, पार्शियल चेंज। तो जब तक alter of data so that it is not usable unless, मतलब वो यूज नहीं हो सकता जब तक हम उसमें कुछ पार्शियल चेंजेस नहीं कर देते हैं। तो ऐसी टेक्निक होती है हमारी, क्या होती है, इंक्रिप्शन। बेसिकली इंक्रिप्शन जो डेटा होता है वो इस तरीके का डेटा होता है जिसे, जैसे एग्जांपल के तौर पर आपकी कोई भी फाइल है तो फाइल हमारी जब तक आप उसका उसमें कोई चेंजेस नहीं करते थे, लाइक जैसे आप उसमें कोई पासवर्ड है या फिर आप उसको चेंज, जिप फाइल को अपनी नॉर्मल फाइल में कन्वर्ट नहीं करते, यानी कोई चेंजेस नहीं करते हैं, जब तक वो फाइल को आप चेंजेस नहीं कर सकते तब तक आप उसको यूज नहीं कर सकते इंक्रिप्शन में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 112 की तरफ चलते हैं। 112 बोल रहा है which of the following use to closing a tab of browser. तो अगर ब्राउजर को हमें डायरेक्टली अपने कीबोर्ड के द्वारा क्लोज करना है, जो भी हम ब्राउजर पे वर्क कर रहे हैं, तो हम डायरेक्ट क्लोज कर सकते हैं कंट्रोल प्लस डब्ल्यू से, ठीक है, option number B. Question number 113 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 113 क्या बोल रहा है, which of the following operating system developed by Apple. तो इनमें से भाई सबको पता होगा, ये ऑप्शन सिंपल है। एप्पल के द्वारा विंडोज तो क्लियर होगी नहीं, एंड्रॉइड क्लियर होगा नहीं, एंड्रॉइड क्रिएट नहीं हो सकता, मैक ओएस एप्पल क्या बनाएगा, मैक ओएस, तो option number D. Question number 114 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 114 क्या बोल रहा है, डीबीएमएस की फॉर्म क्या होती है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। तो यहाँ पर देख सकते हैं database management system, option number C. अगला क्वेश्चन है what is the base of octal number. Octal number का बेस क्या होता है, ऑप्शन नंबर एट ए आठ, ए ऑप्शन नंबर ए क्या होता है, ऑक्टल का बेस 8। अगर हेक्साडेसिमल पूछ ले तो 10, डेसिमल पूछ ले तो 10, हेक्साडेसिमल 16, डेसिमल 10, बाइनरी 2, ठीक है। बाइनरी का बेस 2, डेसिमल का 10, हेक्साडेसिमल 16, ऑक्टल 8, क्लियर। तो यहाँ पे हमसे ऑक्टल पूछा है, इसी वजह से ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 116। क्वेश्चन नंबर 116 क्या बोल रहे हैं, which of the following is used in a first generation of computer. इसमें से फर्स्ट जनरेशन में हम क्या यूज करते थे, आईसी, वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर, वीएलएसआई। तो हम लोग यूज करते थे फर्स्ट जनरेशन में, इनमें से क्या यूज करते थे, वैक्यूम ट्यूब। तो ऑप्शन नंबर ए बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला question number 117, P ROM stand for. P ROM की जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है, पी रोम की फुल फॉर्म होती है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। तो प्रोग्रामेबल रैंडम ओनली मेमोरी, यहाँ पर read only memory, option number D. अगला COBOL is used which of the following purpose. तो जो कोबाल हमारी जो लैंग्वेज है वो किस पर्पस के लिए हमने यूज की थी, वो की थी कोबाल का जो यूज हमने बिजनेस और फाइनेंस पर्पस के लिए किया था। कोबाल का जो यूज किया गया था, कोबाल जो लैंग्वेज, कोबाल एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो डेवलप की गई थी वो बिजनेस और फाइनेंस पर्पस के लिए यूज की गई थी। तो option number B.
अगला, which of the following which, uh, which key is used to delete characters to the left of left of the cursor? जो किस, किस की का यूज हम जो करेक्टर्स को डिलीट करने के लिए यूज करते हैं लेफ्ट ऑफ द कर्सर। तो हमारे कर्सर से लेफ्ट साइड के जो डेटा, लेफ्ट साइड मतलब हमारा जो कर्सर है, जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं अभी यहाँ पे काम कर रही हूँ तो मेरा कर्सर यहाँ पे है। अब यहाँ से मुझे इस जगह से लेफ्ट साइड से, अ, डी, कुछ डिलीट करना है तो मैं किसका यूज करूंगी, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी, ब्लैक स्पेस। ठीक है, तो आपने देखा होगा, आप जैसे एग्जांपल के तौर पर मुझे जीबी को क्लिक, अ, डिलीट करना है, हटाना है, तो मैं यहाँ पे ब्लैक स्पेस करती जाऊंगी तो मेरा ये डिलीट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, how many, uh, M B in equal to is equal to one GB. तो वन जीबी किसके इक्वल होता है ये पूछ रहा है। तो वन जीबी भाई सीधी सी बात है, वन जीबी होता है one zero two four M B की। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर देख सकते हैं हम, one zero two four M B. अगर बोला जाए वन जीरो, अ, हमारा वन एम बी किसके इक्वल होता है, तो वन एम बी होता है one zero two four K B के। पूछा जाए वन के बी किसके इक्वल होता है, तो one zero two four byte. और पूछा जाए वन बाइट किसके इक्वल होता है, तो आप लिखेंगे one byte is equal to eight bits. ठीक है, और आप कोई पूछे कि भाई, अ, one nibble is equals to क्या होता है, तो one nibble is equals to होता है फोर बिट्स। पूछा जाए कि बिट क्या होता है, बिट हमारी सबसे छोटी यूनिट होती है स्टोरेज की। ठीक है, अगला, अब पू-, ये बोल रहा है कन्वर्ट करना है किसको, वन वन, तीन बार वन है, दो बार जीरो है, then one है। इसको हमें बाइनरी नंबर है, इसको हमें किस में कन्वर्ट करना है, डेसिमल में। किस में कन्वर्ट करना है, डेसिमल में। ये हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो देखो कन्वर्ट कैसे करेंगे, सिंपल यहाँ से यहाँ पर जाएंगे, ये देखो ये कितने हैं वन, अ, तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, पहले हम काउंटिंग कर लेते हैं, ये सिक्स है, सिक्स में से एक नंबर माइनस किया, या फिर हम डायरेक्ट अगर हम इधर से स्टार्ट भी कर देते हैं तो हम लोग यहाँ पे कर देंगे वन इंटू टू की पावर जीरो प्लस ये क्या है जीरो इंटू टू की पावर वन, ये क्या है जीरो, तो जीरो इंटू टू की पावर टू, फिर क्या है ये वन, तो क्या है वन इंटू टू की पावर थ्री, ये क्या है वन, तो वन इंटू टू की power four plus one into two की पावर फाइव।
तो इसको कर, इसको करने का दो तरीका है, या तो आप इस, इनके टोटल नंबर को काउंट कर लो, ये कितने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो सिक्स में से एक माइनस कर दो जीरो, सिक्स में से एक माइनस करेंगे क्या हो गया फाइव। तो या तो आप ऐसे सिंपल लिखते जाओ, ये वन है तो वन इंटू टू की power five plus one into two की power four plus one into two की पावर थ्री जीरो, मतलब ये सारे नंबर लिखते जाओ लास्ट में। या फिर आप अपोजिट साइड से इस तरीके से नोट कर लो, ठीक है, वन है तो वन इंटू टू की पावर जीरो। अब किसी भी नंबर की पावर जीरो होती है, चाहे टू की हो, थ्री की हो, हंड्रेड की हो, किसी भी नंबर की पावर जीरो होती है, उसका मतलब क्या होता है वन, वन इंटू वन क्या हो जाएगा वन प्लस जीरो में किसी भी नंबर का मल्टीप्लीकेशन करते हैं क्या आ जाता है जीरो। अब जीरो में किसी भी नंबर का मल्टीप्लीकेशन करेंगे क्या आ जाएगा जीरो। अब देखो यहाँ पे टू की पावर थ्री का मतलब क्या है eight, eight into one eight, two की पावर फोर का मतलब क्या है सिक्सटीन, प्लस टू की पावर फाइव का मतलब क्या है thirty two, thirty two into one thirty two. अब इन, इनको कैलकुलेशन को सॉल्व कर लो, thirty two plus sixteen plus thirty two plus sixteen, अगर आप इसको सॉल्व करने जाएंगे, एक सेकेंड सॉरी फॉर that, यहाँ पे टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर टू ज़ा टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट टू ज़ा सिक्सटीन टू टू ज़ा, ठीक है मैंने सही किया है, गलती नहीं की है। अगर आप इन सबको कैलकुलेशन करने जाएंगे तो देखो सिक्स प्लस टू एट, एट और एट सिक्सटीन, सिक्सटीन और वन सेवनटीन की कैरी वन, कैरी वन, सेवनटीन और सेवन आ जाएगा, इधर कैरी वन, थ्री और वन फोर और वन फाइव, तो फिफ्टी सेवन, तो फिफ्टी सेवन का बेस टेन कन्वर्ट हो जाएगा, फिफ्टी सेवन ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, एक बार खुद से करके देख लेना, चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। और बाइनरी और डेसिमल जिसको नहीं आते हैं एक बार मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख लो, मैंने काफ़ी अच्छे से डिटेल एक्सप्लेनेशन किया हुआ है इन चीज़ों का। Question number one one two, one twenty two की तरफ चलते हैं। E N I A C, E N I A C belong which of the computer generation, इसको हमने किस जनरेशन में रखा है, तो इसको हमने फर्स्ट जनरेशन में रखा है। ठीक है, इसको हमने किस जनरेशन में रखा है, इसको हमने फर्स्ट जनरेशन में रखा है। एम एस एक्सेस is a, अब ये एम एस एक्सेस क्या है, एम एस एक्सेस, अ, सॉफ्टवेयर है, ब्राउजर है, डेटाबेस है, पॉइंटिंग डिवाइस है, क्या है एम एस एक्सेस क्या है? तो एम एस एक्सेस हमारा क्या है, एम एस एक्सेस डेटाबेस है, एम एस एक्सेस डेटाबेस है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर 124 की तरफ चलते हैं। 124 क्या बोल रहा है, Which of the following is the most common tool used to restrict the access to a computer system? इसमें से कौन सा ऐसा टूल है जो हम कंप्यूटर सिस्टम की, कंप्यूटर सिस्टम के लिए, अ, यूज करते हैं रेस्ट्रिक्ट करने के लिए, मतलब कोई और उसे यूज नहीं करे उसके लिए हम यूज करते हैं। अ, user logging, computer keys, access control, software, password. तो बेसिकली हम सबसे ज़्यादा पासवर्ड का यूज़ करते हैं। अगर हम अपने कंप्यूटर में पासवर्ड लगा लेते हैं तो कोई और दूसरा पर्सन उसको यूज़ नहीं कर सकता ना, एक्सेस नहीं कर सकता, तो हम लोग क्या यूज़ करते हैं, पासवर्ड।
क्वेश्चन नंबर 125 की तरफ चलते हैं। 125 क्या बोल रहा है? 125 बोल रहा है photo editing spreadsheet and word processing were the example. Photo editing, word spreadsheet और वर्ड प्रोसेसिंग ये किसके एग्जाम्पल हैं? ये हमारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल है, ऑप्शन नंबर ए। अगला 126 की तरफ चलते हैं। शॉर्टकट की बतानी है हमें क्लोज डॉक्यूमेंट। अपने एम एस वर्ड को क्लोज करना है या क्लोज द डॉक्यूमेंट करना है तो उसके लिए हम किस सॉफ्टवेयर की का यूज करते हैं? Control plus W. देखो अगर बेसिकली अगर मुझे डायरेक्ट भी किसी डॉक्यूमेंट को क्लोज करना है तो उसकी सॉफ्टवेयर की कंट्रोल प्लस डब्ल्यू होता है। यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने के लिए M S Word, M S PowerPoint या फिर ब्राउजर भी दे देगा। आपको किसी भी प्रेजेंट काम को आप कर रहे हो किसी भी एप्लीकेशन में तो आपको उसको क्लोज करने के लिए कंट्रोल प्लस डब्ल्यू को क्लिक करना है। सिंपल कंफ्यूज करने के लिए बस इधर नाम चेंज करेगा। क्वेश्चन नंबर 127 की तरफ चलते हैं। बेस पूछा है हेक्साडेसिमल का 16, ठीक है, option number B. Question number 128 की तरफ चलते हैं। The second generation which type of memory was use store data. Second generation में हम किस तरीके की मेमोरी का यूज करते थे? तो किस तरीके की मेमोरी का यूज करते थे सेकेंड जनरेशन में? मैग्नेटिक कोर। तो सेकेंड जनरेशन में हम लोग डेटा स्टोर करने के लिए मैग्नेटिक कोर का यूज करते थे। अगर फर्स्ट जनरेशन पूछा जाए तो फर्स्ट जनरेशन में हम वैक्यूम ट्यूब और मैग्नेटिक ड्रम का यूज करते थे, बट सेकेंड जनरेशन में हम मैग्नेटिक कोर का यूज करते थे, option number C. Question number 129 की तरफ चलते हैं। 129 में बोल रहा है which among the following keys can be use to shortcut rename folder Microsoft Windows 8 and higher version. तो इसमें से हम किस की का यूज करते हैं अपने माइक्रोसॉफ्ट विंडोज 8 और उसके वर्जन के लिए, उसका हायर वर्जन मतलब विंडोज 9 या विंडोज 11 या विंडोज 16 में हम लोग बेसिकली किसका यूज करते हैं, को, कौन सी शॉर्टकट की है जिससे हम माइक्रोसॉफ्ट के नेम को चेंज कर सकें। माइक्रोसॉफ्ट जैसे विंडोज 8 लिखा है या विंडोज 11 है या विंडोज 16 है, तो उसके नेम को चेंज करने के लिए हम लोग F2 की का यूज करते हैं, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, F2। अगला क्वेश्चन नंबर 130 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 130 बोल रहा है in order to move from one worksheet to another MS Excel workbook one should click. तो यहाँ पे बोल रहा है कि हम एक वर्कशीट से दूसरी वर्कशीट पर मूव करने के लिए किस की का यूज करते हैं। हम यूज करते हैं शीट टैब का। भाई एक शीट से दूसरी शीट को मूव करने के लिए हम शीट टैब का यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 131 की तरफ चलते हैं। 131 बोल रहा है यहाँ पर शॉर्टकट की बतानी है स्पेलिंग चेकर, ग्रामर और स्पेलिंग चेकर के लिए हम लोग एम एस वर्ड में जो स्पेलिंग चेक यूज करते हैं वो किस कीज के डायरेक्ट कि, किस की को प्रेस करके हम डायरेक्टली स्पेलिंग या ग्रामर चेक कर सकते हैं, ये क्वेश्चन बोल रहा है। तो एफ सेवन, अगर हम एफ सेवन को क्लिक करते हैं तो हम लोग डायरेक्टली, अ, स्पेलिंग और एरर चेक कर लेते हैं अपनी grammar. Which of the which अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 132, which is not a storage device. इसमें से कौन सी स्टोरेज यूनिट नहीं है भाई? प्रिंटर स्टोरेज है नहीं, सीडी स्टोरेज है, हार्ड डिस्क स्टोरेज है, फ्लॉपी डिस्क स्टोरेज है, डीवीडी स्टोरेज है, बट इसमें पूछा स्टोरेज नहीं है तो प्रिंटर स्टोरेज डिवाइस नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर 133 की तरफ चलते हैं। 133 में बोल रहा है image editing software which we use draw edit images. इसमें से इमेज एडिटिंग जो सॉफ्टवेयर होता है वो कौन सा होता है? Page maker, M S paint, Corel Draw, photo image या फ्रंट पेज। तो भाई इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर हम लोगों ने सबने नाम सुना होगा, एक most common software Corel Draw. तो कोरल ड्रॉ का हम यूज करते हैं किसके लिए? इमेज को, अपनी जो इमेजेस होती हैं उनको एडिट करने के लिए, ड्रॉ करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 134 की तरफ चलते हैं। 134 बोल रहा है यूज सेलेक्ट एंटायर डॉक्यूमेंट। किसी भी एंटायर का पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? Control plus A, option number A. Question number 135 बोल रहा है which of the following shortcut keys use to minimise the open windows and display, uh, display the desktop. तो मिनिमाइज करने के लिए हमने जो भी काम कर रहे हैं उस काम के लिए, मतलब हम अपने किसी भी एप्लीकेशन पे काम कर रहे हैं विंडोज पर, तो उसको मिनिमाइज करने के लिए और अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन हम, हम शो हो जाती है, तो उसके लिए हम किस की का यूज करते हैं? Use to minimise all windows and display the desktop. हम अपने डेस्कटॉप को देखते हैं, बाकी सारी चीज़ें हमारी क्या हो जाती है मिनिमाइज। तो उसके लिए हम किस की का यूज़ करते हैं? हम यूज़ करते हैं विंडो, विंडो लोगो, जो विंडो की होती है हम उसका प्लस डी, विंडो की के संग हम डी को प्रेस करते हैं तो ये काम हो जाता है। हमारी जितने भी काम हो रहे हैं, जितने भी प्रोग्राम्स पर हम वर्क कर रहे हैं वो सब मिनिमाइज हो जाते हैं। तो विंडोज का जो लोगो वाली की होती है वो प्लस डी के साथ प्रेस करने से। क्वेश्चन नंबर 136 की तरफ चलते हैं। Which of the following kind of devices allow the user to add components and capabilities to a computer system. यानी, अ, हम लोग अपने कंप्यूटर सिस्टम में कैपेबिलिटीज को या कुछ कंपोनेंट्स को बढ़ाने के लिए किसका यूज़ करते हैं, किस डिवाइसेस का। तो सिस्टम बोर्ड, स्टोरेज डिवाइसेस ये तो ऑलरेडी होती हैं, input devices, output devices, expansion slots. तो एक्सपेंशन स्लॉट्स को हम क्या करते हैं, एक्सपेंशन स्लॉट्स के द्वारा हम डिवाइसेस को, अ, अटैच कर लेते हैं, जिससे हम अपने कंप्यूटर्स में कंपोनेंट या फिर कैपेबिलिटीज़ को ऐड कर लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप अपने साउंड कार्ड को, अ, एक्सटेंशन एक्सपेंड कर सकते हो। साउंड साउंड कार्ड के स्लॉट को आप कंप्यूटर में ऐड करके क्वालिटीज़ वगैरह या साउंड की क्वालिटीज़ या साउंड का जो तरीका है या कुछ बेटर क्वालिटीज़ ऐड कर सकते हो, या फिर हम बोल सकते हैं और बाकी के एक्सपेंशन का स्लॉट्स में हम लोग बाकी जितने भी कंपोनेंट और कंपोनेंट्स होते हैं जिसके बिहाफ पर हम कंप्यूटर की कैपेबिलिटीज़ और कंप्यूटर में और सारी चीज़ें चेंज कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, तो ये हम करते हैं एक्सपेंशन कार्ड के जरिए, यानी हम एक्सपेंशन स्लॉट्स के जरिए। जो स्लॉट्स हमारे कंप्यूटर में, मतलब जो खाली कंप्यूटर में हमें कुछ, जैसे हमारा लैपटॉप या कंप्यूटर में तो हमें कुछ स्लॉट्स खाली दिए होते हैं जिसके बिहाफ पर हम चीज़ों को एक्सटेंड कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, जिसके जरिए हम अपने कंप्यूटर की कैपेबिलिटीज और चीज़ों को ऐड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 137 की तरफ चलते हैं। 137 क्या बोल रहा है? Transformation of a input and output, input into output is perform by, यानी इनपुट से आउटपुट का जो ट्रांसफॉर्मेशन परफॉर्म होता है वो किसके जरिए होता है? पेरिफेरल डिवाइसेस के जरिए, मेमोरी के जरिए, सॉफ्टवेयर के जरिए, एएलयू के जरिए, सीपीयू के जरिए। तो भाई कंप्यूटर में इनपुट डिवाइसेस यानी keyboard, mouse, scanner, output devices जैसे मॉनिटर, स्पीकर, तो इन इनपुट और आउटपुट के बीच में एक चीज आती है, क्या होता है? प्रोसेस। और प्रोसेस करता कौन है? प्रोसेसर। और प्रोसेसर होता क्या है? सीपीयू। तो इनपुट से आउटपुट डिवाइस को, डिवाइस में इनपुट से आउटपुट डेटा को जो कन्वर्ट करता है, ट्रांसफॉर्मेशन करता है, वो कौन करता है? CPU. Clear? Option number E. Question number 138 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 138 बोल रहा है which of the following device enable data transfer between two different network. दो नेटवर्क हैं, ये ए है, ये बी है, इनके बीच में डेटा ट्रांसफर करना है तो ट्रांसफर दो डिफरेंट है, ए अलग है, बी अलग है, इनके बीच में डेटा को ट्रांसफर करना है तो इनके बीच में हमें कनेक्शन स्टेब्लिश करने के लिए क्या लगाना पड़ेगा? इनके बीच में कनेक्शन स्टेब्लिश करने के लिए गेटवे, गेटवे लगा दूंगी तो ये दोनों कने-, एक कनेक्शन से ऐड हो जाएंगे और हम अपना डेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 139। तो गेटवे क्या होता है? गेटवे होता है, गेटवे एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि दो डिफरेंट नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 139, 139 बोल रहा है यहाँ पर among the following which of the popular DOS based spreadsheet package. तो इनमें से कौन सा डॉस बेस्ड स्प्रेडशीट पैकेज है ये बोल रहा है। तो Multiplan, Word, Smart Cell, Lotus, Excel. तो ये हमें लोटस 1 2 जो 3 है वो हमारा क्या है, वो पॉपुलर डॉस है। बस आप इतना याद रखो, पॉपुलर डॉस है। स्प्रेडशीट पैकेज के लिए हम स्प्रेडशीट वगैरह के लिए यूज करते हैं, तो ये हमारा लोटस 1 2 3, इतना नाम याद रख लो। कुछ चीज़ों के क्वेश्चंस के डायरेक्ट आंसर आप याद रखो, वो बेटर है।
Which of the following is a Windows utility program that locates and eliminates unnecessary fragments and rearrange filled and unused disk space to optimize operations? Question number 140 क्या बोल रहा है? यही बोल रहा है कि हम लोग अपने जो विंडोज़ होता है, विंडोज़ में हम यूटिलिटीज़ प्रोग्राम यूज़ करते हैं, जैसे एंटीवायरस हुआ, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हुआ, डिस्क फ्रेगमेंटेशन हुआ, ये सब चीज़ें। तो जो हम अननेसेसरी, मतलब हमारा जो अननेसेसरी जो डेटा होता है डिस्क में से, हमारी कोई भी जैसे एग्जांपल के तौर पर डी है, सी है, ई है, तो हमने सपोज कुछ फोटोज या इमेजेस को डिलीट कर दिया, तो हमारा जो अननेसेसरी जो डेटा होता है अब वो डिलीट हो गया, तो हमारे पास जो स्पेस खाली बचता है, तो स्पेस को जैसे एग्जांपल ये ए बी सी डी कुछ है, तो मैंने बीच में से कुछ डेटा को डिलीट कर दिया, तो यहाँ पर मेरे ये सारी चीज़ों को आगे शिफ्ट करके पीछे से मुझे स्पेस खाली देना, ये आ, मेरी फाइल्स को रीअरेंज करना, ये सब कौन करता है, ये सारा काम कौन करता है, ये सारा जो काम होता है वो डिस्क फ्रेगमेंटेशन फ्रेगमेंटेटर करता है, disk fragmentator, disk fragmentation, disk fragmentator करता है। Option number C. Question number 141 की तरफ चलते हैं। 141 बोल रहा है जो सॉफ्टवेयर शॉर्टकट की होती है, combination can be use search Windows Explorer. हम विंडोज एक्सप्लोरर पर या फिर एक नॉर्मल किसी भी जगह आ जाए, पूछा जाए विंडोज में आ जाए या आपको माइक्रोसॉफ्ट में आ जाए, सर्च करने के लिए शॉर्ट जो शॉर्टकट की होती है वो क्या होती है, window control plus F. Control plus F को आप प्रेस करेंगे आपको सर्च वाला ऑप्शन दिख जाएगा, option number A. Question number 142 की तरफ चलते हैं। 142 बोल रहा है the technology use to read pencil और pen mark and multiple choices answer sheet. तो किस तरीके की जो टेक्नोलॉजी होती है जिसमें हम लोग अपने पेंसिल या पेन से मार्क करते हैं, जैसे एग्जांपल आपको ये शीट दी होती है, आपने देखी होगी सभी ने इस तरीके की, और आपको इसे पेन या पेंसिल से फिल करना होता है। तो इस तरीके की जो शीट होती है जिसको चेक कंप्यूटर के द्वारा किया जाता है, तो वो उस शीट को हम क्या कहते हैं, उस शीट को हम बोलते हैं ओ एम आर। क्या बोलते हैं, ओ एम आर। ठीक है, option number A. Question number 140 आपने एग्जाम्स दिए होंगे, वहाँ पे ओ एम आर शीट देखी होगी जिसमें मल्टीपल चॉइस के जो आंसर शीट होती है वो होती है, जिसे हम पेन या पेंसिल से मार्क करते हैं, और जो टेक्नोलॉजी इसमें टेक्नोलॉजी यूज होती है हम ओ एम आर शीट को ओ एम आर मशीन के द्वारा या फिर कंप्यूटर के द्वारा चेक करते हैं। ठीक है, ओ एम आर स्कैनर के थ्रू। 143 क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इसमें following type of error compiler can check. तो कंपाइलर जो होता है हमारा एरर चेक करता है, syntax error, power failure, network failure, all of the above. तो पावर हमारी पावर कंप्यूटर में सिस्टम स्विच ऑफ हो गया, सिस्टम शट डाउन हो गया, तो उसको कौन चेक, उसको तो कंप्यूटर हमारा कंपाइलर चेक नहीं करेगा। नेटवर्क फेल हो गया, नेट नहीं आ रहा, इसको कौन चेक करेगा, नेट नहीं आ रहा तो नहीं आ रहा। पर हमारे प्रोग्राम के अंदर, यानी हम कोई भी प्रोग्राम टाइप कर रहे हैं उसके अंदर क्या एरर है उसको कौन चेक करता है, उसको चेक करता है कंपाइलर। तो उस एरर को बोलते हैं सिंटैक्स एरर। तो हमारा जो कंपाइलर है वो क्या चेक करता है, syntax error, option number A. अगला क्वेश्चन नंबर 144 की तरफ चलते हैं। 144 बोल रहा है a special high speed storage area in ever व सीपीयू। सीपीयू के अंदर हमको क्या दिया होता है, एक स्टोरेज स्पेस, सही बात है। सीपीयू के अंदर एएलयू होता है, ठीक है, सीयू होता है और एमयू होता है। अब ये जो सीपीयू के अंदर जो स्टोरेज स्पेस होता है इसको हम क्या बोलते हैं, रजिस्टर्स बोलते हैं। ये मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। सीपीयू के अंदर तीन टाइप होते हैं, याद रखना ऑलवेज, एएलयू, सीयू और MU. ALU arithmetic logic operation perform करने के लिए यूज करते हैं, यानी जहां पर हम plus minus multiplication device, greater than lesser than and और एक्सॉर, ये सब ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, वो एएलयू है। जो कि पूरे के पूरे सिस्टम को कंट्रोल कर रहा है, मैनेज कर रहा है, वो सीयू है। जहां पर हमारा प्रोसेस स्टोर हो रही है, मतलब सीपीयू में जो हमारा हाई स्पीड डेटा स्टोर हो रहा है, यानी जो भी हम प्रोसेस पर वर्क कर रहे हैं वो स्टोर हो रही है, वो हमारी स्टोर हो रही है रजिस्टर के अंदर, वो रजिस्टर हमें प्रोवाइड करता है सीपीयू। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये सीपीयू की बात कर रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 145 बोल रहा है in a PowerPoint header and footer button found in the insert tab word group. जो इंसर्ट टैब होता है, जैसे कि हमारे पावर पॉइंट में इधर होम होता है, इधर इंसर्ट होता है, तो इंसर्ट के अंदर हमारे हेडर और फुटर का ऑप्शन होता है, वो हम किसके लिए यूज करते हैं, वो हम यूज करते हैं टेक्स्ट के लिए। यानी अब हमें टेक्स्ट को मार्जिन, जो हमारा कंप्यूटर हमारी स्लाइड्स के अंदर जो मार्जिन होता है कि इधर लेफ्ट से टॉप से बॉटम से किस तरीके का मार्जिन हमें रखना है, वो हम हेडर और फुटर के द्वारा करते हैं इंसर्ट टैब में जाके, तो टेक्स्ट ग्रुप के लिए हम यूज करते हैं option number C. Question number 146 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 146 बोल रहा है which of the following is generally use to selecting the highlighting. हम हाईलाइटिंग के लिए, यानी हम अपने सेलेक्ट और हाईलाइटिंग के लिए किसका यूज करते हैं, आइकन का, कीबोर्ड का, फ्लॉपी का, माउस का, किसका यूज हम करते हैं ये बोल रहा है। तो हम बेसिकली सेलेक्ट के लिए, जैसे एग्जांपल कोई भी डॉक्यूमेंट है, मुझे इसको सेलेक्ट करना है, हाईलाइट करना है, तो मैं माउस का यूज करूंगी, simple option number C. Question number 147 की तरफ चलते हैं। Blank ensure secure transfer of data over the unsecure network such as internet. तो आ, बोल क्या रहा है यहाँ पे, यही बोल रहा है कि जो इंश्योर करना secure transfer of data over a unsecure network, हम इंश्योर करते हैं कि अनसिक्योर जो हमारा नेटवर्क है उसके ऊपर हम सिक्योर डेटा को ट्रांसफर कर रहे हैं, सच एज इंटरनेट। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं क्रिप्टोग्राफी। तो क्रिप्टोग्राफी क्या होता है कि हमारा, हमें पता है हमारे पास जो नेटवर्क है वो अनसिक्योर्ड है, हमारा डेटा कहीं से भी हैक हो सकता है, लीक हो सकता है, उसके ऊपर हम अपने डेटा को सिक्योर तरीके से भेज रहे हैं, तो वो जो प्रोसेस होती है वो क्रिप्टोग्राफी कहलाती है। इंश्योर सिक्योर डेटा, हम इंश्योर करते हैं कि हमारा डेटा सिक्योर है तो उसको हम क्रिप्टोग्राफी बोलते हैं। मतलब अनसिक्योर नेटवर्क के ऊपर सिक्योर डेटा को ट्रांसफर करने की जो प्रोसेस होती है उसको हम क्रिप्टोग्राफी बोलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 148, 148 बोल रहा है ability to ability of an operating system to run more than one application at a time is called. एक बार में एक से ज़्यादा काम करना एक एप्लीकेशन पे। जैसे एग्जांपल के तौर पर, अ, मैं अभी आपको पढ़ा भी रही हूँ, मैं इस पीपीटी पे भी वर्क कर रही हूँ, मैं सॉन्ग भी सुन रही हूँ, मतलब बहुत सारे काम मैं एक साथ कर रही हूँ। आप अपने, अ, किसी से सपोज चैट भी कर रहे हो, आप सॉन्ग भी सुन रहे हो, आप कुछ फाइल डाउनलोड भी कर रहे हो, तो एक बार में एक से ज़्यादा काम करना हमारे किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में, तो वो क्या कहलाता है? मल्टीटास्किंग। क्या कहलाता है? मल्टीटास्किंग। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 149 की तरफ चलते हैं। The process of checking all the peripheral units by the OS during the booting S, मतलब हमारी जो पेरिफेरल डिवाइसेस होती हैं जैसे keyboard, mouse, basic input output devices जो होती हैं, उनको चेक करना बूटिंग के टाइम पर, ये कौन करता है? वो ये करता है पोस्ट। पोस्ट मतलब पावर ऑफ सेल्फ टेस्ट। जो पोस्ट का मतलब होता है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। ये क्या करता है? ये खुद टेस्ट करता है, मतलब हमारे सिस्टम को डायग्नोज करता है और टेस्ट करता है हमारी इनपुट आउटपुट बेसिक डिवाइसेस को, पेरिफेरल डिवाइसेस को टेस्ट करता है बूटिंग के टाइम पर, जब हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम बूट हो रहा है उस तरीके, उस टाइम पर ये चेक करता है, ठीक है, कि ये सही से वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। तो कौन करता है? पोस्ट। पोस्ट का मतलब power on self test. Question number 150, handheld devices that allows you to control your computer without typing instruction from a keyboard is known as. यानी कीबोर्ड के बिना मदद से हम अपने कंप्यूटर में टाइपिंग कर सकते हैं किस हैंडहेल्ड डिवाइसेस के जरिए। सिंपल कहने का मतलब ये है। तो हम हैंडहेल्ड डिवाइसेस हमारी माउस, तो माउस एक हैंडहेल्ड, हैंड हेल्ड ऐसी डिवाइस है, हैंड हेल्ड डिवाइसेस का मतलब जो हम अपने हाथ से कंट्रोल कर सकते हैं, तो उसके जरिए हम अपने, अपने हाथ से जिस डिवाइस को कंट्रोल कर सकते हैं, एक ऐसी डिवाइस से हम अपने कंप्यूटर में बिना टाइपिंग के, जैसे हमें मुझे कोई भी चीज़ को सेलेक्ट करना है, मुझे शिफ्ट करना है, मुझे कॉपी करना है, मुझे पेस्ट करना है, मतलब मुझे बिना कीबोर्ड की मदद से मैं ये काम कर सकती हूँ, तो ये हमारा माउस के जरिए हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर माउस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ 150 क्वेश्चन हो चुके हैं, अब बाकी के रेस्ट ऑफ क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अब वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, Bell Icon पे प्रेस कर दें जिससे आपको latest updates मिलते रहें। हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए good bye and have a nice day.